इंडियन आइडल के फर्स्ट रनर अप रहे रोहित राऊत को तो आप सभी जानते हैं। अपनी कमाल की परफॉर्मेंस से पूरे सीजन में रोहित ने जजेस और ऑडियंस का दिल जीता और एक से बढ़कर एक परफॉर्मेंस दी। आइए आज आपको बताते हैं रोहित राऊत की लाइफ से जुड़ी कुछ बातें और साथ ही ये भी बताते हैं कि इंडियन आइडल सीजन 11 में आने से पहले वो कहां-कहां अपनी आवाज़ का जादू चला चुके हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में महाराष्ट्र में जन्मे रोहित श्याम राऊत बॉलीवुड और मराठी गाने गाते हैं। लातूर महाराष्ट्र के देसी केंद्रीय विद्यालय से अपनी शिक्षा पूरी करने वाले रोहित राऊत कई सारे मराठी और हिंदी रियलिटी शोज़ में अपना जलवा बिखेर चुके हैं। बात की जाए रोहित की सिंगिंग जर्नी की तो काफ़ी कम उम्र में ही उन्होंने अपनी सिंगिंग की जर्नी को स्टार्ट कर दिया था। साल 2008 में रोहित का सिलेक्शन सारेगामापा लिटिल चैम्प्स मराठी के लिए हुआ। 7 जुलाई 2008 से शुरू हुआ ये शो 8 फरवरी 2009 तक चला और अपनी सिंगिंग की काबिलियत के बल पर रोहित राऊत यहां पर चार फाइनलिस्ट के साथ मेगा फिनाले तक पहुंची। रोहित को अविनाश विश्वजीत के स्पेशल शो सरगम में भी देखा जा चुका है। अपनी मेहनत के बल पर रोहित धीरे-धीरे सफलता की सीढ़ियां चढ़ते गए। मराठी म्यूजिक इंडस्ट्री में उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बना ली। रोहित का मराठी सॉन्ग तोला तोला दिल दिया गला यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला सॉन्ग है। ये गाना रोहित ने जूली जोगलेकर के साथ परफॉर्म किया था। रोहित मराठी फिल्मों में गाने और म्यूजिक देने का काम करते हैं। हाल ही में रोहित राऊत तब सुर्खियों में आए जब उन्होंने इंडियन आइडल 11 के ऑडिशन में सॉन्ग दिल से रे को अपने अंदाज में अलग तरीके से जजेस के सामने पेश किया। रोहित के इस परफॉर्मेंस को जजेस ने खूब सराहा और अपनी इस परफॉर्मेंस से रोहित ने खूब तारीफें बटोरी। अपनी मेहनत के बल पर रोहित को अब तक मिले अचीवमेंट्स की बात की जाए तो रोहित सारेगामापा मराठी लिटिल चैम्प्स के फाइनलिस्ट रह चुके हैं। जी युवा के शो सरगम में भी रोहित को देखा जा चुका है। मराठी मूवी कैंडल मार्च के लिए रोहित को अवार्ड भी मिल चुका है और इसके साथ ही रोहित इंडियन आइडल सीजन 11 के फाइनलिस्ट भी रहे। इंडियन आइडल के 11वें सीजन में रोहित ने एक से बढ़कर एक परफॉर्मेंस दी और ऑडियंस और जजेस के दिलों पर राज किया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.